नमस्कार दोस्तों टेक्निमलोजिक हिंदी में आपका स्वागत है तो आज हमारे पास है रियलमी की तरफ से रियलमी एक्स्टू प्रू जो फिलाल में ही इंडिया में लाउंच हुआ है और यह रियलमी की तरफ से पहला फ्लेक्श्टू स्मार्टफून है तो इसकी प्राइजिंग की बात करते हैं तो यह आपको मिलता है 30,000 रुपे के अंदर जो आपको मिलेगा 8GB और 108GB वाला वेरियंट और 34,000 का आपको मिलेगा इसका हाईयर वेरियंट जो है 12GB और 256GB मेमरी के साथ और साथ इसाथ इन्हों ने अपना मास्टर एडिशन भी लाउंच कर दिया है जो सिर्फ 1000 रुपे महंगा है यानि कि वह 12GB RAM और 256GB Storage के साथ इसके अंदर मास्टर एडिशन में आपको दो कलर वेरियंट मिल जाते है एक तो है रेड ब्रिक एडिशन जो काफी ब्रिक से इंस्पायर्ड है और थोड़ा रेड कलर का और थोड़ा रफ फिनिश के साथ आता है और अगला है कॉन्क्रीट तो यह भी उ इसके वेरियंट में आपको वीडियो के एंड में दिखाऊंगा और आप कमेंट करके प्रा सकते हैं कि आपका फेवरिट कलर कॉन सा है फिलाल के लिए हमारे पास इसका वाइट एडिशन वाइड एडिशन पी काफी अच्छा लगता है इसके फ्रेंड में आते हैं तो इसक इसके टॉप में भी एक स्पीकर गेल है और इसके बॉटम में भी है तो जो आपको काफी अच्छी साउंड क्वालिटी देगा बॉटम पर आते हैं तो हमें मिलता है 3.5 एक काफी अच्छी बात है क्योंकि काफी फ्लेक्शिप में इसको रिमूव कर दिया गया है और साथ की साथ मिलता है प्राइमेरी माइक्रोफोन टाइप सी पोर्ट और स्पीकर गेल्स तो इस फोन में दो स्पीकर गेल्स आते हैं जैसे अभी आपको दिखाया अपर में भी है नीचे भी है और यह डॉल्बी एटमाउस को सपोर्ट करता है जो आपको काफी अच्छी साउंड क्वालिटी देगा तो इसका जो मेतलिक फिनिश है अब देख सकते हैं यह सिल्वर कलर का यह अल्मुनियो म् फिनिश striking left side में आते हैं तो हमें भी नाउयुम् रॉकर्स टमब आते है टो हमें में मिल नाव कैनलेशन मािक इसकी right side में आते हैं तो हमें मिलता है dual sim tray जो दो nano sim को एक साथ चला सकता है इसके तो micro sg का support नहीं है पर आपको storage variant भी काफी अच्छे मिल रहे है और sim tray के नीचे है power lock button जो काफी अच्छे finishing के साथ आता है एक side में आते हैं तो हमें मिल जाते है 4 camera पहला camera 64 megapixel का जो आता है f1.8 lens के साथ और जो second camera है वो है 13 megapixel का जो आता है f2.5 telephoto lens के साथ जो third camera है वो आता है 8 megapixel के ultra wide angle lens के साथ जिसका aperture है 2.2 जो काफी अच्छा है और इसका जो आखरी camera है वो है 2 megapixel का depth sensor जो आपको portrait photos में help करेगा और साथ ये साथ ये आता है dual LED flash के साथ और इसके नीचे आप देख सकते है realme का logo है जो काफी अच्छे position में है जो इसके पीछे की glass back है वो काफी काफी अच्छी quality यूज करी है इनोंने और इसके camera की तरफ आ जाते हैं तो ये support करता है 5 optical zoom के साथ जो मैं आपको करके दिखाता हूँ और अगर आप इसको दुबारा टैप करेंगे तो इसका wide angle lens open हो जाएगा और इसके front camera की बात करते हैं तो काफी clear है इसका front camera इसका 16 megapixel का camera है जो 2.0 aperture के साथ आता है तो front camera में भी इनोंने portrait option दिया है जो काफी अच्छी बात है अगर हम इसके software पार्ट पर आते हैं तो हमें थोड़े से blotware देखने को मिल जाते हैं जैसे आप देख सकते हैं इसके अदर आपको facebook पहले से डला आ जाता है daily hunt news app पहले से डला आ जाता है और काफी सारे apps है पर आप इसे कभी भी अनिश्वाल कर सकते हैं तो इस phone के अंदर आपको मिल जाता है snapdragon 855 plus octa core processor जो अभी तक का top notch processor है और यह है 8GB वाला variant जिसके अंदर आपको 108 GB की storage मिलती है जिसमें से आपको 114 114 GB available space मिलेगी बाकी ये on screen fingerprint के साथ भी आता है face recognition भी है इसके अंदर इस phone का जो सबसे unique point है वह है इसका 50 watt का charger जो काफी कमाल का है और इसके 4000 mh की बड़ी बैटरी को भी 30-35 मिलेट के अंदर पूरा fully charge कर देगा तो आपको अपसे अपने phone की battery चिंता करने की जुरत बिलकुल भी नहीं है अगर हम बा आइंगे वाइंगे फ्लेक्शिप्स में यूज होता है 3.0 और साथ ही साथ इसमें dual speakers with dolby atmos technology जो काफी अच्छी sound quality आपको दे देते हैं और इतना है नहीं यह smartphone के अंदर आपको मिलेगा vapor cooling system जो आपके smartphone को करीबन 5 degree और कम रखेगा अगर आप गेम विगरा जाता खेलते हैं तो आपको काफी health मिलेगी कि आपका phone heat up ज्यादा नहीं होगा और साथ ही साथ इसकी जो display है वो 90Hz की display है जो आपको काफी fast experience देगी बाकी smartphone से और इसके नदर 4000 mAh की battery है वो भी आपको full day battery backup दे देगी तो अब आ जाते हैं इनके color variants की तरफ तो आप जैसे देख सकते हैं यह white और blue दोनों वेजेंट है जो आपको करीबन 30,000 रुपे तक के मिल जाएंगे इन दोनों में से personally तो मुझे white वाला ज्यादा बैटा लगा देखने में पर अपने अपनी choice है हो सकता आपको blue ज्यादा पसंदा है वो थोड़ा ज्यादा shiny और थोड़ा dark color का है और glass bag में और भी ज्यादा shine कर रहा है तो अगर हम इसके master edition पर आते हैं तो यह इसका red brick edition जो काफी premium लगता है तो एक brick से inspired है इसका जो power lock button है यह थोड़ा golden finish का इनों दिया है जो काफी अच्छा लग रहा है इसकी जो quality है थोड़ा सा rough finish दिया गया है अगर हम आते हैं इसके चौते variant की तरफ जो है concrete version तो यह concrete edition मुझे सबसे अच्छा लगा है आप comment section में बताइए आपको यह वाला version कैसा लगा यह थो थोड़ा थोड़ा वैसा ही लगता है पर उससे थोड़ा सा बैटर ही लग रहा है इसका जो real me का logo है और नीचे signature है वो काफी अच्छा लग रहा है वो देखने में इसके अंदर भी golden power lock button दिया है और इसके side में aluminium finish कलर के साथ और अच्छी लगती है तो इस वीडियो में इतन